Hello students, welcome to my YouTube channel Buniyad-e-Urdu. Students, आज हम JK board class 10th session 2024 के लिए इंग्लिश के एक नए पेपर को सॉल्व करेंगे। बच्चों याद रहे, इस वीडियो से आपको काफ़ी हेल्प मिलने वाली है, सो आप प्लीज़ इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखें section A. Section A reading comprehension का है। फर्स्ट क्वेश्चन है कि read the extract given below and answer the questions given at the end. तो आप इस स्टैंजा को अच्छे से देखें, कौन सी पोएम से लिया गया है ये आप खुद बताएंगे, ये मैं नहीं बताऊंगा, ये आप खुद बताएंगे कि ये स्टैंजा किस पोएम से लिया गया है। आप कमेंट करके बताएं, ठीक है। I lived in a quarter in Madrid with bells clicks with trees. From these could be seen the dry face Castile like a sea of leather. My house was named the house of the flowers. ठीक है, आप इसको अच्छे से देखें। अब इसमें फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, name the poet of the poem. किस पोएट ने इस पोएम को लिखा है? तो पोएट का नाम है Pablo Neruda, C part. Clear. Where did the poet live, ये फर्स्ट लाइन में ही लिखा है, इसका ऑप्शन बी सही है, quarter in Madrid. Third part है what could be seen from the poet's house, तो इसका सही आंसर है the dry face of Castile. Clear. अब फोर्थ पार्ट देखें, the theme of the poem is very important. आपको ऐसे क्वेश्चंस अक्सर पूछे जाएंगे, what is the theme of the poem, तो इसका ए पार्ट सही है, डेस्पेयर। क्लियर। फिफ्थ पार्ट है the poem is written in dash verse. ठीक है, तो इसका सही आंसर है blank verse, very important. Second question देखें, read the following passage and answer the questions given at the end. इस पैसेज को आप अच्छे से पढ़ें, सबसे पहले आप इसको अच्छे से समझें, ठीक है। जब आप इस पैसेज को अच्छे से पढ़ेंगे तो आंसर्स आप आसानी से लिख सकते हैं, ठीक है। एक और बात कि इस पैसेज का सूटेबल टाइटल जो है वो भी आप मुझे कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। मैं टाइटल आपको नहीं बताऊंगा, तो इस पैसेज का सूटेबल टाइटल जो है वो आप खुद बताएंगे। आप इसको अच्छे से पढ़ें।
क्योंकि मैंने तो इसको ऑलरेडी रीड कर लिया है, आप इसको देखें। अब देखें फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, the film industry has facing the challenge of. इसका ऑप्शन डी सही है, द टेलीविज़न स्क्रीन। देखिए मैं कुछ क्वेश्चन के आंसर्स जानबूझकर गलत दूंगा, ठीक है, ताकि आप, ताकि मैं ये देख सकूं कि आप देख रहे हैं या नहीं, ठीक है। तो आप उन आंसर्स को मैच करें कि मैंने सही आंसर्स दिए हैं या नहीं, ठीक है। ये आप पे डिपेंड करेगा क्योंकि पेपर आपने देना है एग्ज़ाम में, ठीक है। देखिए सेकंड पार्ट क्या है, the TV has become popular because of. इसका ऑप्शन क्या सही है, डी पार्ट इसका ऑप्शन सही है, its ready availability and nearness. ये आंसर्स ऊपर पैसेज में आपको मिल जाएंगे। The antonyms of the word delightful is, ठीक है, एंटोनिम आप जानते हैं क्या होता है, ऑपोजिट। तो डिलाइटफुल का ऑपोजिट क्या है वो आपको लिखना है, ठीक है। तो डिलाइटफुल का ऑपोजिट जो है, एंटोनिम जो है वो क्या है, unpleasant, P L E A S A, unpleasant, ठीक है। नेक्स्ट है irritants only breed mistrust and conflicts among nations, तो ये ट्रू है। फिफ्थ है cultural contacts bring dash in international relations, तो इसका सही आंसर है सी पार्ट, हार्मोनी। क्लियर। तो आप इन आंसर्स को इस पैसेज में ढूंढ सकते हैं। अब थर्ड देखें, read the following advertisement and answer the questions given at the end. सबसे पहले आप इस एडवर्टीजमेंट को अच्छे से देखें, ठीक है। आप इसको अच्छे से जब देखेंगे तो आंसर्स आप आसानी से लिख सकते हैं। तेलंगाना's ग्लोरी, देखें। अब फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, what is Telangana's first world heritage site. तो देखिए यहाँ पर देखें, इसका आंसर यहाँ पर है, Telangana's first world heritage site जो है वो कौन सी है, कौन सा टेम्पल है, Ramappa temple, A part, Ramappa temple, ये इसका सही आंसर है। How many world heritage sites exist in India, तो इसका सही आंसर है 40, ठीक है। तो यहाँ पर जब आप देखेंगे तो यहाँ पर भी आपको इसका आंसर मिल जाएगा। देखो 40 number of world heritage sites in India.
क्लियर। उसके बाद है name the tribal festival held at, held at Mulugu. तो इसका सही आंसर डी पार्ट है, समाक्का सरक्का फेस्टिवल। ठीक है, ये भी यहाँ पर दिया हुआ है, देखिए यहाँ पर ये ट्राइबल फेस्टिवल जो है समाक्का सरक्का। उसके बाद है what is Pillala Marari renowned for. तो Pillala Marari is renowned for 700 years old banyan tree. Clear, ऊपर एडवर्टीजमेंट में लिखा है, आप देख लेना बाद में। Warangal fort is situated in Telangana, right, true और फॉल्स, ये आप मुझे खुद बताएंगे। ठीक है, ये मैं नहीं बताऊंगा, ये आप खुद बताएंगे कमेंट करके। ओके, सेक्शन बी को देखें। Fill in the blanks by using correct forms of verbs given in the brackets. देखो आपको एग्जाम में बिल्कुल ऐसी ही एक पैसेज पूछी जाएगी, ठीक है, उसमें आपने करेक्ट फॉर्म ऑफ वर्ब लगाना है। Workers on coffee plantations have to pick the beans by hand after the beans. अब देखो यहाँ पर गैदर लिखा है ना, तो यहाँ पर आपको सही फॉर्म ऑफ वर्ब लगाना है, करेक्ट फॉर्म ऑफ वर्ब लगाना है, तो क्या लगाएंगे आप? ठीक है, <clears throat> कोशिश करें लगाने की, फिर मैं आपको आंसर देता हूँ। After the beans gather they are dash roast at high temperatures, this process dash them their fragrance. तो यहाँ पर आफ्टर the beans यहाँ पर आएगा have been gathered, G A T H E R E D. After the beans have been gathered they are roasted, R O A S T E D, roasted at high temperatures. This process gives, G I V E S, gives, gives them their fragrances, fragrance. Clear? तो ये आपने ऐसे इसको फिल करना है। अब फिफ्थ देखें, rewrite the following passage in indirect form. अब ये नरेशन है, ये पैसेज को देखें, ठीक है। तो सबसे जब आप इसको चेंज करते हैं तो इसके जितने भी इन्वर्टेड कॉमाज हैं, ठीक है, इंटेरोगेटिव मार्क वगैरह जितने भी होते हैं उन सबको हटाना होता है, ठीक है। तो आपने इसको अच्छे से देख लिया हो। I said to my friend where are you going after the examination, my friend said I have not yet decided. I said to him let us go to my village home together. ठीक है, अब, अब आप अच्छे से देख लेना, मैं आपको आंसर बता दूंगा। यहाँ पे आपने क्या लिखना है, I said to my friend की जगह लिखना है I asked my friend ठीक है, ये इन्वर्टेड कॉमा कॉमा वगैरह जो भी यहाँ पर लगा है उसको आपने ख़त्म करना है। आपने लिखना है I asked my friend where he, you की जगह ही, आर की जगह was, where he was, he was going after the examination. ठीक है, अब my friend said के बाद इधर क्या लिखना है आपने, my friend replied that, I की जगह ही, that he have की जगह had, that he had not yet decided. Clear. उसके बाद I said to him की जगह आएगा I proposed to him that we should go to, that we should go to my village home together. Clear. आपने इसको ऐसे करना है। होपफुली समझ आ गया हो। सिक्स क्वेश्चन देखें, there are four errors indicated by numbers in the brackets in the following passage, correct the errors and rewrite the correct corrected passage. अब आपको एक पैसेज दी जाएगी, उसमें फोर मिस्टेक्स हैं, नंबर्स दिए हैं वन टू थ्री फोर, आपने उन मिस्टेक्स को करेक्ट करना है, बाकी आपने कुछ नहीं करना है। ठीक है, आप इस पैसेज को देखें, ये पैसेज जो है पास्ट, पास्ट में है। The poor peasant was coming from his field, he was on his way, it was, it was dark, the darkness filled the peasant by fear. तो बाई की जगह यहाँ पर आएगा with, with fear. He can not walk any more, तो कैन की जगह आएगा could, could. ठीक है, then after some time he stood up, he went slowly and saw about thirty और फोर्टी चिक्स, तो और की जगह आएगा to, thirty to forty chicks in his way. It was a strange experience, the peasant looked confuse. देखो कंफ्यूज की जगह आएगा कंफ्यूज्ड, ठीक है, तो फुल स्टॉप आएगा यहाँ पर। He saw some men coming towards him, they carried lanterns. Clear, आपने इसको ऐसे लिखना है। उसके बाद है सेक्शन सी राइटिंग स्किल, ये 25 मार्क्स का सेक्शन है। अब देखें इसको ध्यान से देखना। Two friends Rakesh and Imran are discussing their careers, complete the dialogue in any suitable way. Rakesh कह रहा है कि hello Imran, it is nice to see you after such a long time, where have you been. Imran का जवाब है कि hello Rakesh, it's nice to see you too, I have been busy I have been busy preparing for my engineering entrance examinations. Rakesh कहता है that is great, I did not know you wanted to become an engineer. अब इसके आगे क्या इन दोनों में डिस्कशन होती है वो आपको लिखनी है। तो देखिए इसके बाद इमरान की बारी है, तो इमरान क्या बोलेगा, आप जो मैं बोलूँगा वो आप लिख लो, आप नोटबुक साथ रखें और लिख लो। इमरान, आपने देखो, आपने लिखना है ये कम से कम 100 टू 150 वर्ड्स तक आपने ये लिखना है, ये डायलॉग लिखना है। तो आपको आगे क्या लिख सकते हो आप इसमें, देखो क्योंकि ये दोनों कैरियर की बातें कर रहे कर रहे हैं। तो इमरान, अब राकेश के बाद इमरान की बारी है, तो इमरान क्या बोल रहा है, I have always had a natural inclination towards a mechanical occupation, so I want to become an engineer. What are you going to do. अब इमरान पूछ रहा है राकेश से, तो राकेश का जवाब क्या है, I have always loved teaching, wish to become a good teacher like my mother. Clear. तो इमरान कहता है no doubt you have all the qualities of a good teacher, I have seen you guide your younger brother do his homework, you will be a very good teacher. तो ऐसी ही डिस्कशन जो है आपने आगे लिखनी है। उसके बाद राकेश जैसे बोलता है thanks Imran, I just hope I achieve my goal of becoming a competent teacher and share my knowledge with students for their future. Imran आगे कहेगा that is a very nice thought, wish you all the best in all your endeavours. Rakesh कहता है thanks Imran, I wish you the same, bye bye bye, take care. ठीक है, तो आप ऐसे ही इस डायलॉग को कंप्लीट करेंगे। एट्थ क्वेश्चन देखें, यू आर वीना और Vinod, the cultural secretary of secretary of R M public school Baramulla. You have been asked to inform students of class 9 to 12 about an inter-school dramatics competition. Draft a notice in not more than 50 words for the students. अब देखो आपने यहाँ पर नोटिस लिखना है, फॉर्मेट आप जानते हैं, आप आपको बताया होगा। ठीक है, आप प्रैक्टिस करें कि कैसे नोटिस लिखना है। वैसे ही यहाँ पर ये मैसेज आपको ड्राफ्ट करना है। ठीक है, तो मीटिंग को पोस्टपोन करने के लिए आपको मैसेज ड्राफ्ट करना है।
उसके बाद लेटर देखो, लेटर क्या यहाँ पर है। Write a letter to the editor of India Today magazine about the article on ban polybags published in the latest edition. You are Meena or Mohit. Write a letter to the editor of a newspaper describing the celebrations in your town on India's cricket World Cup win. ठीक है, तो एक देखो कैसे आपने इनको लिखना है, सोच लो आप। एग्ज़ाम में अगर ऐसा ही लेटर पूछा गया तो आप कैसे लिखेंगे, प्रैक्टिस करो। ठीक है, आगे देखें, इलेवेंथ है। इलेवेंथ स्पीच और पैराग्राफ में से आपको कोई एक करना है। स्पीच आई है discipline shapes the future of a student. यहाँ पर हिंट्स दी हैं, इन हिंट्स को माइंड में रखकर आपने स्पीच लिखनी है। पैराग्राफ लिखना है आपको द इम्पोर्टेंस ऑफ एजुकेशन। तो हिंट्स यहाँ पर दी हैं, एजुकेशन की इम्पोर्टेंस क्या है, इन हिंट्स को माइंड में रखकर आपको पैराग्राफ लिखना है। कोशिश करें लिखने की, ठीक है, प्रैक्टिस करें, आपका पेपर बहुत अच्छा होगा। ठीक है, आगे देखें, आगे twelfth question, following is the opening of a story, think of an appropriate plot for the story and complete in 200 to 250 words तक। स्टोरी देखें, ये ओपनिंग है स्टोरी की। Once upon a time there lived an elephant in a village. The elephant used to go to the river daily for drinking water and bathing in the river. There was a tailor's shop on the way. ये स्टोरी आपने पढ़ी होगी, ठीक है। इसका मॉरल क्या है? टिट फॉर टैट, जैसा करोगे वैसा भरोगे, ठीक है। टेलर जो है एक बार हाथी को सुई चुभा देता है, ठीक है, तो फिर हाथी जब वापस आता है तो अपनी सूंड में बहुत सारा गंदा पानी लाता है और टेलर्स की शॉप पर फेंक देता है। तो इस तरह हाथी जो है बदला चुकाता है। तो ये स्टोरी है, आपने पढ़ी होगी, तो आप इसको लिखें। उसके बाद लिटरेचर के ये क्वेश्चंस हैं, ये तो खैर आप जानते होंगे, आपने इन क्वेश्चंस को पढ़ा होगा। मैंने आपको कई बार कहा है पहले भी कि समरी को माइंड में रखें। अगर आप समरी आपको अच्छे से आती है, अगर आपको स्टोरी का पता है, तो आप आंसर्स आसानी से लिख सकते हैं, ठीक है। इन क्वेश्चंस को आप अच्छे से देखें। सेंट्रल आइडिया, थीम, ठीक है, ये आप माइंड में रखें, ज़रूर आपको इनमें से क्वेश्चंस आएंगे। पोइटिक डिवाइस जो है बहुत इंपॉर्टेंट है।
इनको आप अच्छे से लर्न करें। ये बाकी क्वेश्चंस हैं, इनको भी आप देख लें। Comment on the title of the play The Proposal, what are the major themes of the short story Abile. ठीक है, तो आप इनको देख लें। भोली का करेक्टर स्केच बहुत इंपॉर्टेंट है, ज़रूर एग्ज़ाम में भी पूछा जा सकता है। होपफुली वीडियो आपको अच्छी लगी हो। बच्चों, वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आप प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।